हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxpro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड टैक्सेशन के। आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं CBIC ने रोल आउट कर दिया है जीएसटी की Return Scrutiny के लिए एक ऑटोमेटेड प्रोसेस। बहुत ही जल्दी आपको ASMT-10 और जो भी नोटिसेज आपको आएंगे ऑटोमेटिकली आपकी रिटर्न की scrutiny होगी और आपको ऑटोमेटिकली नोटिसेज भी इशू किए जाएंगे। क्या अपडेट है? बहुत ही बड़ी अपडेट है। अगर आप एक टैक्स पेयर हैं जीएसटी में या फिर टैक्स प्रोफेशनल हैं, आज की वीडियो को ध्यान से देखिएगा। विदाउट एनी फर्दर do चलिए समझते हैं क्या प्रेस रिलीज इशू की गई है। अभी कल ही ये प्रेस रिलीज आई है। So guys we are on the screen now. चलिए समझते हैं क्या प्रेस रिलीज इशू की गई है। और यहां पर आप देखेंगे तो CBIC ने रोल आउट कर दिया है automated return scrutiny module for GST. Now इसका क्या मतलब है, किस तरीके से आपके ऊपर ये इंपैक्ट करने वाला है, इसको हम प्यार से बोलते हैं ACES-GST यहाँ पर बोला जाएगा, backend application for central tax officer. ना officers के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा ये टूल। किस तरीके से काम करेगा, देखिए हुआ क्या अभी during the recent review of performance of central board CBIC, Union Finance Minister and Corporate Affairs Shrimati Nirmala Sitharaman ji has directions to roll out an automated return scrutiny module for GST return at the earliest. In order to implement this non-intrusive mean of compliance verification, CBIC has rolled out the automation return scrutiny module for GST return in G ACES GST backend application for central tax officers this week. This module will enable the officer to carry out the uh, scrutiny of return of centralized administrator taxpayer selected on the basis of data risk and uh, analytic and risk identification by the system. Now ACES-GST का जो है वो एक्सेस मिलेगा किसको, जो सेंट्रल टैक्स के officers हैं उनको, and data analytics and risk identification system की हेल्प से आइडेंटिफाई किया जाएगा उन टैक्स पेयर को जिनकी रिटर्न के अंदर डिस्क्रिपेंसी देखने को मिल रही है। कुछ एग्जाम्पल अगर आपको देना चाहूँ, आपने अपनी GSTR 1 में 1 करोड़ की लायबिलिटी शो की है एंड GSTR 3B में ओनली 20 लाख की लायबिलिटी की पेमेंट की है, तो बहुत बड़ी डिस्क्रिपेंसी निकल के आती है। ये रिफ्लेक्ट कर दिया जाएगा जीएस, जीएसटी ऑफिसर को। इसी तरीके से अगर आपके GSTR 2B में आपका जो इनपुट आ रहा है वो इनपुट आ रहा है 5 लाख रुपीस का, बट आपने जो 3B में क्लेम किया that is for 20 lakh rupees, तो यहाँ पर आपने excess input tax credit claim किया है, वॉल्यूशन किया है। इस तरीके की डिस्क्रिपेंसी जो कि ऑटोमेटिकली सिस्टम में अगर आप हम एक कमांड देते हैं तो वो इजीली हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो इसी तरीके की डिस्क्रिपेंसी आपकी, और इसी तरीके से अगर आप और एग्जांपल लें, GSTR 9 में आपने कुछ और डेटा दिखाया है, GSTR 1 में आपने कुछ और दिखाया है, GSTR 3B में आपका जो है मिसमैच आ रहा है, तो वो मिसमैच का भी ऑटोमेटेड प्रोसेस जो है वो किया जा सकता है। बहुत सारे एनालिटिक्स यहाँ पर यूज़ किए जा सकते हैं और आपको नोटिस आ सकता है। आपको पता होगा अभी रिसेंटली गवर्नमेंट की एक स्पेशल ड्राइव होने वाली है जहां पर फेक जीएसटी रजिस्ट्रेशन जो है, फेक जीएसटी नंबर जो है, उनके ऊपर एक्शन गवर्नमेंट ले रही है और उसके बाद ही Automated Return Scrutiny वाला जो ये प्रोसेस है ये भी स्टार्ट किया गया है गवर्नमेंट की तरफ से। यानी गवर्नमेंट कंप्लायंसेस को लेकर, स्पेशली इनडायरेक्ट टैक्सेशन के कंप्लायंसेस को लेकर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो चुकी है। तो आपको अपने सभी कंप्लायंसेस करेक्टली करने पड़ेंगे क्योंकि Automated Return के अंदर अगर इसके अंदर आपका केस आता है तो आपको नोटिस आएगा एंड आपके ऊपर लिटिगेशंस आ सकती हैं। In this module, discrepancies on account of risk associated with the return are displayed to the, to the tax officer. Tax officer are provided with a workflow of interaction with the tax payer through the GSTN Common Portal for communication of discrepancies notices under form number ASMT 10 के थ्रू आपके पास जो है नोटिस आएगा। बट अभी तक जो ASMT 10 आता है वो डिपार्टमेंट को मैनुअली वो सारा काम होता है, ऑटोमेटेड प्रोसेस नहीं है। बट ये पूरा काम जो है वो ऑटोमेटेड तरीके से होगा, फास्ट तरीके से पूरा काम होगा और ज़्यादा return इसके अंदर scrutiny की जा सकती हैं। Receipt of taxpayer's repl जो है वो आप करेंगे, ASMT 11 में रिप्लाई किया जाता है उसका। एंड सब्सिक्वेंटली अगर ऑफिसर को लगता है कि फर्दर एक्शन लिया जाना चाहिए, डिमांड एंड रिकवरी निकाली जानी चाहिए, तो डिमांड एंड रिकवरी आपकी रेज होगी। अगर केस ड्रॉप करना चाहिए तो केस आपका ड्रॉप भी हो सकता है। बट येस, लिटिगेशंस जो है वो आने वाले हैं। आपकी return में अगर कोई भी दिक्कत है, आर वन में, थ्री बी में, G S T R nine में कोई मिसमैच आता है, इनपुट आपने एक्सेस क्लेम किया हुआ है, तो उन सिनेरियोज में आपके पास ऑटोमेटिकली जो है अब डिपार्टमेंट नोटिस इशू करेगा। नोटिस आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। Implementation of this automated return scrutiny module has been has commenced with the scrutiny of GST return for financial year 1920 से स्टार्ट हो चुका है and the requisite data for the purpose has already been made available on the officers के डैशबोर्ड पे ऑलरेडी ये डेटा अवेलेबल हो चुका है। फाइनेंशियल ईयर 1920 का डेटा जो है अवेलेबल हो चुका है, तो आप एक्सपेक्ट कीजिए नोटिसेज आपको बहुत जल्दी आने वाले हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रेस रिलीज ये इशू गई की गई है। यहाँ पर कल ही हमारी प्रेस रिलीज आई है इलेवेंथ मई को। मैंने आपके साथ डिस्कस किया क्या इसके ऑब्जेक्टिव है और क्यों गवर्नमेंट ये लेकर के आना चाह रही है। ध्यान रखिए जो भी रिटर्न्स आप फाइल करें, गवर्नमेंट अब थोड़ा सा स्ट्रिक्ट हो रही है। पहले जीएसटी रजिस्ट्रेशन के लिए स्पेशल ड्राइव चली, उसके बाद अब जीएसटी रिटर्न्स के लिए आपकी जो है आप, आप बोल सकते हो ये भी एक तरीके से स्पेशल ड्राइव है। तो यहाँ पर आपकी ऑटोमेटिकली return की scrutiny की जाएगी। आशा करता हूँ गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। साथ ही में अगर आप हमारा practical course in GST ITR and TDS check करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। हमारी वेबसाइट पर जाके आप डिटेल्स चेक कर सकते हैं एंड एनरोल कर सकते हैं। आशा करता हूँ गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you so much, have a great time. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.